दोस्तों आई ये देखते हैं दूसरी पेच है और शादाब उपर से है और फिर से अगला आदमी नीचे से है और कट गई है पतंग नीचे की तरफ से अंदर की तरफ उसने उठा गयो थपक का मार दियो सीधी सीधी जो पटक भी पतंग यही हुआ है पतंग गई है वो अंदर उसने खीच दिया जो है अच्छा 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 यह पतंग छोटी पाड़ लाई है अधी नाम यह जांदारी वाली ना आज तो पतंग हो गए दोसो तीसरी पतंग मुन्ना भाई भी हमारे उलाने जा रहे हैंगे और फाइजी बहुत बनेया कार दिया है और बहुत अच्छा कार दिया है और बहुत अच्छा मारते ही मान कड़ गया था जटका लगाता है अंदर की तरह ऐसे ही शादाप को अंदर खीचा था उसने और उसी पे जो है पर से ऐसे मार के और उसमें जटका मार रहा है तो पतन कड़ गया है तो दो पतन कार के कड़ गया है और उसके बाद जो कार दिया है इन्होंने अब देखते हैं अगली पेश अगई पिर से नीचे की पेश आ गई और उपर से नीचे दबाता हुआ और अजीम भाइझी नीचे से और उसमें मुटड़ बार किया है फिर अंदर किया है फिर उपर गी तरफ खीय रख गीच रहे और फिर से खीच लिए आजीम बाई ने बहुत पढ़या काड़ दी आजीम बाई ने पतंग आप लोगों के दिखाते हैं जो जारी शायद आजा इसमें ऐसे आती नहीं है लेकिन फिर देखते हैं यहां पर से जो है दोस्तों देखें यहां पास से जो है वो जारी हो आप देखे यह है देखो वो जो यह पतंग वो लप्टा लिया उसने लप्टा की हटार रहा है यह पेर गड़ के आप लोगोगो rejonThis और एक आप लोगो देखें नहीं कर आप यहां पे दीख रहा हुए है और लोगो πlaşम है यहां पर यहां पर देखेंग आप दिखान निए है आप लि बहुत अच्छा पतंग लपताने वादा लपता रही देखिए और हवा भी बहुत अच्छी आगी मन की कि आज जो है इतवार दोस्तों इतवार जो है मनलब हर इतवार की एकदम मज़ा नहीं आता है लेकिन अपकी इतवार की थोड़ा सा इंजवाय हो रहा है तो बहुत अच्छा जो है पतंग देखने अगली पेश ओपर से अजीम भाया नीचे से अगली टीम के पेश नीचे से अंदर गुसता हुआ और ये मुठा सीधा किया और बहुत तेजी से चबा लिया बहुत तेजी से चबाग खीच लिया उसने एक अंदास की बात की और अंदास की इसाब से उसने जब तक ये चले चले वो खीच गया और कड़ गई पतंग अब ये हमारे जनाब शफीग भाई की पतंग ये तनी हुए और फिर से जो है देखते हैं मुन्ना भाई की पतंग उती हुई टाप पतंग मुन्ना भाई की भी बहुत अच्छी है अब देखते हैं हवा भी आगी मन की हवा एक तो थी नहीं और हवा भी तेज आगी है हवा भी बहुत आज लगी है कि हवा जो आगी है नित हवा आज नहीं दिख रही थी और सब चीज ने रब के हाथ में होती है और आप ये देखें नीला पतंग अच्छा अब शाफीग बे हमारे क्याले जो है शायद लाली भाई की बारी है और ये जारी मुन्ना भाई की पतंग और ये लाली भाई की उपर की तरफ देखो खीच रहे है उपर की तरफ है लाली भाई की बहुत अच्छी पतंग जो है लाली भाई की भी है और खुद अपने हाथ की बनाई पतंग उलाई है पौनी बहुत अच्छी पतंग है मुन्ना भाई फिर से हमारे उला दियो नहीं लाली बहुती कम लडाते हैं लेकिन अच्छी पतंग लडाते हैं देखते हैं यह पेज शायद यहां पर दिखी जाए थोड़ा साम बला कर लेते हैं इसको शायद दिखी जाए अंदर की तरफ से अपोजिट पाल्टी गुष्टी और लाली पर उपर दबाते हुए और उसके खीच नहीं पाए लाली भाई और उसमें खीच दिया डीला डीला पतंग रहे था और अब जहें हमारे जनाब दो पतंग हो गई है अब शाफीग भाई की तीसरी पतंग है और काफी अच्छी पतंग लाई है बहुत तेज जल्दी जल्दी इधर से भी हो जाती है चार-पा अगली पेज पिर से शफीक भाई किया है और उपा नीच अगे अंदर घुसता हुआ बहुत तेजी तो शफीक भी रख दिया विद्धा हूं और ढूबोया है और पकड़ गी उसने लग पकड़ की खीच लिया शफीक भाई की और उसने अभी तीन पतंग तीन पतंग हो गई अब देखते हैं मुन्ना भाई की हमारी तीसरी पतंग